नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल comicslife में। शुरू करते हैं pawan comics की एक मज़ेदार कॉमिक्स RAM BALRAM AUR TEEN SHAITAN
PART 4।
अब पुलिस की कार्यवाही तेज हो गई थी। थोड़ी ही देर में जांच विभाग की तीसरी रिपोर्ट आ गई। सिगरेट केस पर उंगलियों के जो निशान पाए गए हैं वे खतरनाक हत्यारे बिरजू राजा के हैं। बिरजू राजा किसी जमाने में उत्तर प्रदेश के डकैतों का सरदार रहा है। हम आठ हत्याओं के आरोप में इसकी तलाश में हैं और करीब तीन साल से बिरजू राजा रूपोश है। पहली दो रिपोर्टों की तरह इस रिपोर्ट के मुताबिक मिस्टर दिलावर भाई दारूवाला और बिरजू राजा की उंगलियों के निशान एक से हैं, पर यह देखो तस्वीरें इन दोनों की शक्लें अलग अलग हैं। प्लास्टिक सर्जरी से हत्यारा बिरजू दादा दिलावर भाई बना हुआ है, उसे फौरन गिरफ्तार कर लो। क्या बक रहे हैं? हेलो दारूवाला! दिलावर भाई फौरन होटल छोड़कर भाग जाओ, तुम्हारा भेद खुल गया है, पुलिस तुम्हें गिरफ्तार करने आ रही है। पुलिस ने शीश महल होटल पर छापा मारा तो वह खाली पड़ा था। दिलावर भाई दारूवाला और उसके कर्मचारियों के घरों पर ताले पड़े थे। पुलिस ने जगह जगह छापे मारे पर किसी का कहीं पता नहीं चला। कमाल है, हाथ आया हुआ अपराधी निकल गया। पहले की तरह इस बार भी हमारी कार्यवाही का राज खुल गया है। एक बात और है अंकल, इन तमाम केसों में प्लास्टिक सर्जरी का चक्कर है। जरूर इसमें किसी माहिर प्लास्टिक सर्जन का हाथ है। यहाँ एक ही प्लास्टिक सर्जरी का माहिर डॉक्टर है और वह है डॉक्टर दास। यह सिरफिरे यहाँ तक पहुँच गए दिलावर भाई। डॉक्टर दास के क्लिनिक पर अपना कोई आदमी भेजिए, वह कहे कि वह अपराधी है और पुलिस से छुपने के लिए प्लास्टिक सर्जरी करवाना चाहता है। इस चक्कर में क्यों पड़े, चलो वहाँ डायरेक्ट छापा मारते हैं। मुझे विश्वास है वहाँ से जरूर कोई सूत्र हाथ आएगा। हेलो डॉक्टर दास, जरा सा भी समय नष्ट किए बगैर अपना क्लिनिक छोड़कर भाग जाओ, पुलिस तुम्हें पकड़ने आ रही है। अपना सामान तो संभाल लूं, सब फैला पड़ा है। गोली मारो सामान को, वरना पुलिस तुम्हें गोली मार देगी। जूते नहीं पहने हैं तो नंगे पांव ही भाग जाओ वहां से। जब तक पुलिस डॉक्टर दास के क्लिनिक पर पहुंची, वह वहां से भाग चुका था। वहां से पुलिस को एक फोटो एल्बम हाथ लगा जिसमें बिरजू राजा, दिलावर भाई, बुंदू, शालू और दूसरे अपराधियों के फोटो लगे थे। एक बात फिर कमाल की हुई, हमारा डॉक्टर स्वामी को गिरफ्तार करने का राज खुल गया और वह जान बचाकर भाग निकला। इसका मतलब है थ्री डी के जासूस बहुत तेज है। थ्री डी के दो डी का पता लग चुका था, दिलावर भाई और डॉक्टर दास, पर उनके पते ठिकाने का अब तक कुछ पता नहीं चला था। पुलिस अपने तौर पर इस गुत्थी को सुलझा रही थी। बलराम बिस्तर पर लेटा अपने तौर पर सोच रहा था। राम कुछ बदला हुआ सा है। पहले यह हर गंभीर समस्या को सुलझाने में बढ़ चढ़कर हिस्सा लेता था, अब किसी बारे में अपनी कोई राय ही नहीं देता। इसकी यह हालत जंगल में बेहोश होने के बाद से हुई है।
एक रोज बलराम ने पुलिस के हेलीकॉप्टर में उड़ान भरने का फैसला किया। वह नीचे की गतिविधियों की जांच कर रहे अपराधियों का पता लगाना चाहता था। एयरपोर्ट पर हेलीकॉप्टर तैयार था। बलराम जब राम के कानों पर एयरफोन फिट कर रहा था तो राम के कानों से आती मक्खियों की भिनभिनाहट जैसी आवाज़ सुनकर चौंक गया। यह आवाज़ कैसी आ रही है राम के कान से? लता मंगेशकर और किशोर कुमार डुएट गा रहे हैं क्या इसके कानों में बैठे? अरे, यह तो राम के कान से आती किसी वायरलेस के सिग्नल की दबी दबी सी आवाज़ है। अरे, यह तो किसी ट्रांसमीटर का सिग्नल है। राम ने अपने कान में कोई रेडियो स्टेशन खोल रखा है क्या? अभी इसका पता लगाता हूँ। बलराम के पास पुलिस का दिया जो वायरलेस सेट था, उसमें एम्पली स्पीकर का यूनिट भी था। बलराम ने राम के कान पर लगे एयरफोन का कनेक्शन अपने एम्पली स्पीकर से जोड़ा और एम्पली स्पीकर का तार अपने एयरफोन से मिलाया तो राम के कान में लगे माइक्रो ट्रांसमीटर की आवाज़ें तेज होकर बलराम को अपने एयरफोन से साफ सुनाई देने लगी। राम के कान में लगे ट्रांसमीटर की आवाज़ें सुनकर पता लगाओ पुलिस वाले क्या कर रहे हैं। गोली मारो राम को और उसके कान में लगे ट्रांसमीटर को। पुलिस के सामने हमारा भेद खुल गया है, अब यहाँ से भाग निकलो। लुटेरों के गिरोह का सबसे खतरनाक राज खुल चुका था। अब बलराम के पास व्यर्थ गंवाने के लिए सेकंड भी नहीं था। तुम यहीं ठहरो राम, मैं जरा पानी पी कर आता हूँ। एक एकांत स्थान पर जाकर बलराम ने फौरन इंस्पेक्टर आनंद से संपर्क किया। मैंने गैंग का राज पता लगा लिया है अंकल। उन्होंने राम के कान में कोई माइक्रो ट्रांसमीटर फिट किया हुआ है। उसके द्वारा हमारी गुप्त कार्यवाहियों की रिपोर्ट उन तक पहुंचती रही थी। क्या कह रहे हो? कहाँ से बोल रहे हो? साफ साफ कहो। मैं एयरपोर्ट से बोल रहा हूँ। इससे अधिक साफ साफ बताने का समय नहीं है। मैंने राम के कान पर एम्पली स्पीकर लगाकर गुंडों की बातचीत सुनी है। मैं राम को साथ लेकर आसमान में उड़ान भर रहा हूँ। राम के कान में लगे ट्रांसमीटर के सिग्नल जिस ओर जाने से तेज और साफ होते जाएंगे, मैं उसी ओर बढ़ता जाऊंगा। आप भी हेलीकॉप्टर में पुलिस फोर्स लेकर मेरे ट्रांसमीटर के सिग्नल के अनुसार मेरे पीछे पीछे चले आइए। मैं राम से इतनी दूर हूँ कि मेरी आवाज़ उसके कानों तक नहीं पहुँच सकती। हेलीकॉप्टर में उड़ान भरने के बाद मैं कुछ नहीं बोलूँगा, वरना मेरी आवाज़ राम के कान में लगे ट्रांसमीटर द्वारा गैंग तक पहुंच जाएगी। ठीक है, मैं समझ गया। बलराम ने वापस आकर अपने और राम के एयरफोन का कनेक्शन अपने एम्पलीफायर से जोड़ दिया और हेलीकॉप्टर आकाश में ले उड़ा। राम के कान से आने वाली आवाज़ें अब मध्यम हो रही थी। मैं मैं, तुम तुम, इसका मतलब है हम गलत दिशा की ओर जा रहे हैं। आवाज़ें मध्यम होने का मतलब है हम गैंग के अड्डे से दूर जा रहे हैं। बलराम ने हेलीकॉप्टर की दिशा बदली तो राम के कान से आती आवाज़ें तेज होने लगी। जल्दी करो दिलावर भाई, अब भागने में देर मत करो। अब तक पुलिस ने किसी न किसी तरह हमारे अड्डे का पता लगा लिया होगा।
यह ले लूट के माल का बंटवारा कर लो, फिर अपनी अपनी राह लो। इसके बाद कौन जाने हम एक दूसरे से मिल पाएं या ना मिल पाएं। मैं ठीक दिशा में उनके अड्डे की ओर बढ़ रहा हूँ। उनकी आवाज़ें हर पल तेज और साफ होती जा रही हैं। उधर पुलिस का हेलीकॉप्टर भी अब बलराम के हेलीकॉप्टर के पीछे पीछे आ रहा था। बड़ा भयंकर और षड्यंत्रकारी है थ्री का गैंग, और बलराम ने भी कमाल कर दिया इसका पता लगाने में। दूसरी ओर थ्री के अड्डे पर राम के कान से आवाज़ें क्यों नहीं आ रही हैं? हमारा सिस्टम फेल हो गया है या किसी ने उसके कानों में डांटे ठोक दी हैं? मैं कहता हूँ गोली मारो राम के कान को, लूट का माल बांटो और भाग लो। लूट का माल यहीं बांटोगे? चांदी की उन सिलों का क्या बनेगा जो तुम्हारे कब्जे में है दादा स्वामी? उन्हें लेकर आओ और बराबर बांटो। आज के बाद तो हवा भी नहीं लगेगी कि तुम कहाँ हो और वह चांदी कहाँ है। यही आवाज़ें राम के कान से होती एम्पली स्पीकर द्वारा बलराम के कानों तक पहुंच रही थी। यह तो तुम झगड़े की बात कर रहे हो दिलावर भाई, यहाँ केवल कैश है और जौहरी की दुकान से जो माल लूटा है वह तुम्हारे पास है, उसे लाओ और उस माल का भी बंटवारा करो। उनकी तेज होती आवाज़ों ने हमें ऐन ठिकाने पर पहुंचा दिया है। हमारे हेलीकॉप्टर में साइलेंसर लगा है, इन्हें कानों कान खबर नहीं होगी कि हम ऐन इनके सर पर उतर रहे हैं। इंस्पेक्टर आनंद दूरबीन से बलराम के हेलीकॉप्टर को उतरता देख रहे थे। लगता है बलराम उनके ऐन अड्डे पर उतर रहा है। जल्दी चलो, RAM BALRAM निहत्थे हैं। नीचे उतरकर देखना चाहिए इनका असल ठिकाना कहाँ है और इस समय यह लोग क्या कर रहे हैं। हम निहत्थे हैं, पुलिस के आने तक इनसे छिपकर रहना होगा। नीचे उतरकर वे एक ऐसे कमरे में पहुंचे जहां बहुत से इलेक्ट्रॉनिक यंत्र लगे थे। बलराम ने इन यंत्रों के बहुत से स्विच ऑफ किए तो आखिरी स्विच ऑफ करने पर राम के कानों से आती आवाज़ें बंद हो गई। मेरा ख्याल है राम, यह स्विच ऑफ करने से तुम्हारे कानों में लगे ट्रांसमीटर का संपर्क इन यंत्रों से टूट गया है और तुम अपनी हालत में आ गए हो। असली हालत में आ गया हूँ? मैं नकली हालत में कब था? और यह कौन सी जगह है बलराम? हम यहाँ क्या कर रहे हैं? सारी बातें बाद में बताऊंगा। हम यहाँ लुटेरों के एक गिरोह को पकड़ने आए हैं। इलेक्ट्रॉनिक यंत्रों द्वारा अब तक उन्होंने तुम्हें अपने इशारे पर चलने वाला रोबोट बनाया हुआ था। हम निहत्थे थे और अकेले कैसे पकड़ेंगे गिरोह को? पुलिस हमारी सहायता के लिए आ रही है, तब तक हमें इन लोगों की नज़रों से छिपे रहना है। वहीं एक जगह उन्हें गैंग का एक आदमी टकरा गया। अब उनके पास वार करने के अलावा और कोई चारा नहीं था। आदमी पहलवान था, पर इस अचानक हमले की ताब नहीं ला सका और दो वार में ही फर्श पर ढेर हो गया। बलराम ने उसकी तलाशी ली तो उसकी जेब से उसे पिस्तौल मिल गई। पिस्तौल भरी हुई है, अपने बचाव के काम आएगी। आगे बढ़कर एक कमरे में झांक कर देखा तो वहां एक आदमी नोट गिन रहा था। RAM BALRAM चुपके चुपके रेंगते हुए आगे बढ़े और फिर खबरदार, जरा आवाज निकाली तो पिस्तौल की सारी गोलियां खोपड़ी से आर पार होंगी।
राम, अपना रुमाल इसके मुंह में देकर मेरे रुमाल से इसका मुंह बांध दो। चलो, इस अलमारी के अंदर जरा चूं चरा की तो भून कर रख दूंगा। राम, अब तुम यह नोटों की गड्डियां भी अलमारी में भर दो। राम ने नोटों की गड्डियां अलमारी में भर दी और फिर अलमारी का दरवाज़ा बंद कर दिया। इसमें मेरी एक चाल है राम, तुम अभी समझ जाओगे। मैंने लूट के माल के बंटवारे के लिए अभी इनकी आवाज़ें सुनी थी। अब हमें कहीं छुप जाना चाहिए। पिस्तौल होते हुए भी हम इन लोगों का मुकाबला नहीं कर सकते। और वे दोनों सोफे के पीछे छुप गए। ऊपर से हेलीकॉप्टर की आवाज़ आ रही है। इंस्पेक्टर आनंद पुलिस फोर्स लेकर आए होंगे। तभी उन्हें बराबर के कमरे से आवाज़ें सुनाई दी। तुम और डॉक्टर दास एक हो दादा स्वामी, तभी तुमने उसे नोट गिनने पर लगाया है और मुझसे जोहरी की दुकान से लूटे माल का हिसाब कर रहे हो। वह हिसाब तो करना ही पड़ेगा, ऐसे कौन हड़प करने देगा सारे माल को। तभी दरवाजा खुला। मैं हड़प कर जाऊंगा जौहरी की दुकान का माल। जुबान संभाल कर बात करो दादा स्वामी। डॉक्टर दास जो चांदी की सिले हड़प किए बैठा है, उनकी बात क्यों नहीं करते? नोटों के अटैची खाली है, नोट कहाँ गए? तुमने डॉक्टर दास को नोट गिनने पर लगाया था, अब ना नोट है और ना डॉक्टर दास। मुझे पहले पता था तुम दोनों मिले हुए हो, मेरा हिस्सा मार जाना चाहते हो और मुझी से पूछ रहे हो नोट कहाँ गए। यह झूठ है, नोट गायब करने में तुम्हारी कोई चाल है। यह हेरा फेरी नहीं चलेगी दादा स्वामी, अपने साथ हेरा फेरी करने वाले का हिसाब किताब मैं हाथ के हाथ कर देता हूँ। धड़ाम धड़ाम धड़ाम। और इससे पहले कि दादा स्वामी कुछ कह पाता, दिलावर की साइलेंसर लगी पिस्तौल की गोलियां उसके सीने के पार थी और वह एक आह भरने से पहले ही कटे पेड़ की तरह धड़ाम हो गया। अलमारी में बंद डॉक्टर दास ने बाहर गोलियों की आवाज़ें सुनी थी और उसने समझा था कि बाहर RAM BALRAM पिस्तौल चला रहे हैं। अलमारी में बंद होते समय उसे कोई मौका नहीं मिला था, पर अब उसने अपनी जेब से रिवॉल्वर निकाल लिया था। नोट लेकर डॉक्टर दास इतनी आसानी से फरार नहीं हो सकता। नीचे मेरे आदमी पहरे पर है, हो सकता है नोट उसने इस अलमारी में छुपा दिए हों, यह सोचकर कि फिर कभी मौका मिलने पर ले जाऊंगा। और जैसे ही दिलावर भाई दारूवाला ने नोटों की तलाश में अलमारी का दरवाजा खोला, डॉक्टर दास ने उसे RAM BALRAM समझकर रिवॉल्वर की छह की छह गोलियां उसके सीने से पार कर दी। धड़ाम धड़ाम धड़ाम। तभी वहां पुलिस आ गई। रिवॉल्वर फेंक दो वरना जान से जाओगे। रिवॉल्वर खाली है अंकल, गोलियां चल चुकी हैं। और इसके बाद वहां के और कमरों से थ्री के अन्य सदस्य पकड़े गए। तुमने इनका राज पकड़ा कैसे बलराम? मुझे राम की हालत पर पहले से शक था। जब से यह जंगल में से वापस आया था और कह रहा था कि मैं वहां बेहोश हो गया था, तब से कुछ बदला बदला था। फिर मैंने इसके कान से आती सिग्नल की आवाज़ें सुनी और अपने एम्पली स्पीकर पर उन आवाज़ों को तेज किया तो गुंडों का भंडा फूट गया। फिर जिस दिशा की ओर बढ़ने से वह आवाज़ें साफ होती गई, मैं उधर बढ़ता हुआ यहाँ आ पहुंचा।
पुलिस सहायता के लिए पीछे थी, फिर भी तुमने बड़ी वीरता का परिचय दिया है बलराम। और राम के बारे में पूछो तो इस बेचारे का इसमें कोई दोष नहीं, यह तो षड्यंत्रकारियों के इलेक्ट्रॉनिक यंत्रों द्वारा उनका रोबोट बना हुआ था। बलराम ने इलेक्ट्रॉनिक यंत्रों के वह स्विच ऑन किए जो उसने ऑफ कर दिए थे, तो राम के दिमाग पर फिर उन यंत्रों का कंट्रोल हो गया। मैं अब राम को दूसरे कमरे में ले जा रहा हूँ। हेलो इंस्पेक्टर अंकल, मैं बलराम बोल रहा हूँ। मैं यहाँ एक ज़रूरी मीटिंग कर रहा हूँ, क्या आपको मेरी आवाज़ आ रही है? साफ आ रही है। कमाल कर दिया, कितनी खतरनाक थी इनके मास्टरमाइंड की प्लानिंग। मास्टर बैंड की ट्रेनिंग? कौन ले रहा है बैंड बजाने की ट्रेनिंग? मास्टर बैंड की ट्रेनिंग नहीं, आप अपने कान में लोकोला की बजाय कैंपा कोला कब तक डालते रहेंगे मिस्टर मोनी? इसके बाद चावल के दाने से भी छोटा माइक्रो ट्रांसमीटर राम के कान से निकालकर सरकारी अनुसंधान केंद्र को भेज दिया गया। तो यह थी PAWAN COMICS की एक मज़ेदार कॉमिक्स। ऐसी ही मज़ेदार कॉमिक्स के लिए बने रहें मेरे साथ, और हाँ, मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।